Hello friends, welcome back to my study secrets channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में indian geography के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके सभी एग्जाम के लिए कॉमन है और इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस पहले भी आ चुके हैं और आगे भी सभी एग्जाम्स में आने के बहुत ज़्यादा चांस हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। यह सभी क्वेश्चन आपके कोई भी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भारत में कितने राज्य समुद्र तट रेखा में हैं? ऑप्शंस हैं सात, आठ, नौ या दस। इसका सही आंसर है नौ। भारतीय तटरेखा नौ राज्यों को छूती है और वे नौ राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर टू, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? ऑप्शंस हैं महाराष्ट्र, केरल, गुजरात, पश्चिम बंगाल। इसका सही आंसर है गुजरात। गुजरात राज्य की लगभग एक हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर की लंबी तटरेखा पश्चिम में अरब सागर से लगती है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती? इसके ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात या झारखंड। इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश। अगर बात करें कि कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है तो ये राज्य हैं गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इस तरह भारत में कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है। क्वेश्चन नंबर फोर, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ऑप्शंस हैं सुपीरियर झील के समीप से, चिल्का झील के समीप से, बैकाल झील के समीप से या मानसरोवर झील के समीप से। इसका सही आंसर है मानसरोवर झील के समीप से। यह नदी तिब्बत, भारत और बांग्लादेश से होकर बहती है। क्वेश्चन नंबर फाइव, सतलज नदी का मुहाना कहाँ है? ऑप्शंस हैं चिनाब नदी, व्यास नदी, झेलम नदी या रावी नदी। इसका सही आंसर है व्यास नदी। सतलज नदी पहले व्यास नदी से मिलती है और फिर ये सिंधु नदी में मिलने से पहले पाकिस्तान में चिनाब नदी से मिल जाती है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन खनिज ईंधन नहीं है? ऑप्शंस हैं पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, जिप्सम या थोरियम। इसका सही आंसर है जिप्सम। पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और थोरियम खनिज ईंधन है और चूना पत्थर, अभ्रक और जिप्सम खनिज ईंधन नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में सर्वाधिक तांबा उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर है मध्य प्रदेश। भारत में मध्य प्रदेश सबसे बड़ा तांबे का उत्पादक राज्य है। इसके बाद दूसरे नंबर पर राजस्थान में तांबे का उत्पादन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, भारत में पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां कौन सी नहीं हैं? ऑप्शंस हैं नर्मदा, ताप्ती, माही या गोदावरी। इसका सही आंसर है गोदावरी। गोदावरी नदी महाराष्ट्र के नासिक में त्र्यंबकेश्वर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है, जबकि नर्मदा, ताप्ती और माही तीनों नदियां पश्चिम की ओर अरब सागर में गिरती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियां हैं। ऑप्शंस हैं कावेरी गोदावरी महानदी, ताप्ती गंगा महानदी, कावेरी गंगा महानदी या कावेरी गंगा नर्मदा। इसका सही आंसर है कावेरी गंगा महानदी। अगर बात करें डेल्टा की, तो नदी के मुहाने का वह स्थान जहां नदी के साथ बहाकर लाई हुई मिट्टी और रेत के कारण छोटे-छोटे जो त्रिभुज के आकार के भूखंड होते हैं उसे डेल्टा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, सांगपो नदी किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है? ऑप्शंस हैं अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, जम्मू कश्मीर या उत्तराखंड। इसका सही आंसर है अरुणाचल प्रदेश। सांगपो नदी का उद्गम स्थल तमलुंगसो झील है। अरुणाचल प्रदेश में इस नदी को सियांग नदी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? ऑप्शंस है मेघना, जमुना, पद्मा या यमुना। इसका सही आंसर है जमुना। जबकि गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त धारा मेघना कहलाती है और जब गंगा बांग्लादेश में प्रवेश करती है तब उसे पद्मा कहा जाता है। अगर बात करें ब्रह्मपुत्र नदी की तो यह तीन देशों से प्रवाहित होती है, जो है चीन, भारत और बांग्लादेश।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत की कौन सी नदी सुंदरवन डेल्टा बनाती है? ऑप्शंस है यमुना व ब्रह्मपुत्र नदी, गंगा व गोदावरी नदी, गोदावरी व ब्रह्मपुत्र नदी, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी। इसका सही आंसर है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी। यह दोनों नदियां मिलकर सुंदरवन डेल्टा बनाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, चंबल नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ऑप्शंस है जानापाव पहाड़ी, सतपुड़ा पहाड़ी, अमरकंटक पहाड़ी या महाबलेश्वर पहाड़ी। इसका सही आंसर है जानापाव पहाड़ी। यह मध्य प्रदेश की सबसे प्रसिद्ध नदियों में से एक है। यह विंध्य पर्वत श्रृंखला में महू शहर के जानापाव पर्वत से निकलती है। इसका प्राचीन नाम चर्मण्वती या चर्मावती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया? ऑप्शंस हैं उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ तिरानवे या उन्नीस सौ इक्यानवे। इसका सही आंसर है उन्नीस सौ तिहत्तर। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत शुरू किया गया था और इस परियोजना के पहले निदेशक कैलाश सांखला थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसके ऑप्शंस हैं पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, झारखंड या असम। इसका सही आंसर है असम। इस राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल भी घोषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं रायपुर छत्तीसगढ़, अमृतसर पंजाब, अहमदाबाद गुजरात या रांची झारखंड। इसका सही आंसर है अहमदाबाद गुजरात। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। यह एक नागरिक हवाई अड्डा है जो कि पूर्व उप प्रधानमंत्री के नाम पर रखा गया है। क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत की प्रथम जनगणना कब प्रारंभ हुई? ऑप्शंस हैं अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यानवे या अठारह सौ चौरानवे। इसका सही आंसर है अठारह सौ बहत्तर। अठारह सौ बहत्तर की यह जनगणना लॉर्ड मेयो के शासनकाल में शुरू हुई थी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? इसके ऑप्शंस हैं नागालैंड, सिक्किम, गोवा या अरुणाचल प्रदेश। इसका सही आंसर है सिक्किम। इस चीज़ पर ध्यान देना कि यहाँ पर सबसे कम जनसंख्या बोला गया है, ना कि सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर, क्योंकि सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य है नागालैंड। तो यहाँ बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत में दस वर्षीय जनगणना विधिवत रूप से किस वर्ष में आरंभ हुई? ऑप्शंस हैं अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, उन्नीस सौ एक या उन्नीस सौ इक्यावन। इसका सही आंसर है अठारह सौ इक्यासी। भारत में यह दस वर्षीय जनगणना जो कि विधिवत रूप से हुई थी वो लॉर्ड रिपन के समय पर हुई थी, जबकि लास्ट क्वेश्चन में आप सभी ने देखा होगा कि इसकी शुरुआत लॉर्ड मेयो के समय हुई थी। क्वेश्चन नंबर 21, मयूराक्षी परियोजना से भारत के कौन से दो राज्य लाभान्वित हो रहे हैं? इसके ऑप्शंस हैं झारखंड और मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड, पश्चिम बंगाल और असम या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है पश्चिम बंगाल और झारखंड। यह परियोजना भारत की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है जो कि पश्चिम बंगाल और झारखंड की एक संयुक्त परियोजना है। क्वेश्चन नंबर 22, मचकुंड परियोजना किन दो राज्यों की सम्मिलित परियोजना है? ऑप्शंस हैं कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और बिहार, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। यहाँ मचकुंड नदी के जल को जलपथ नामक स्थान में रोककर बांध बनाया गया है। यह एक जल विद्युत परियोजना है। क्वेश्चन नंबर 23, जारवा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, सिक्किम या अरुणाचल प्रदेश। इसका सही आंसर है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। जारवा जनजाति अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की एक प्रमुख जनजाति है। वर्तमान समय में इनकी जनसंख्या 250 से 400 अनुमानित है। क्वेश्चन नंबर 24, मोपला जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? ऑप्शंस हैं अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल या त्रिपुरा। इसका सही आंसर है केरल। मोपला जनजाति भारत के केरल राज्य में निवास करती है। मोपला विद्रोह जो कि 1921 में हुआ था वह इन्हीं जनजाति के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर 25, मिकिर जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? ऑप्शंस हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, असम या सिक्किम। इसका सही आंसर है असम। मिकिर जनजाति मुख्यतः असम राज्य में पाई जाने वाली जनजाति है। दोस्तों, ये सभी क्वेश्चंस आप सभी के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि अभी एग्ज़ाम्स में इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा।
So thank you so much for watching this video. I hope ये वीडियो आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।